Namaskar Dosto, मेरा नाम है आर्यन और आज हम खड़े हैं थई sedan के सामने, जिसका नाम है Honda City. 1981 में लॉन्च हुई थी और ये 2021 का Seventh Generation मॉडल आप देख रहे हैं आपके सामने। डीजल और Petrol इंजन ऑप्शन के साथ आती है। रेंज शुरू होती है एक शोरूम 11 लाख रुपीज़ से और टॉप मॉडल कीमत है 15 लाख रुपीज़ एक शोरूम। और ये बेसिक मॉडल आप देख रहे हैं आपके सामने, ये Petrol इंजन वाला ऑप्शन है। 1.5 लीटर Petrol इंजन मिलता है हमें इसमें, जो प्रोड्यूस करता है 120 bhp of power. हमें इसमें मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दोनों का ऑप्शन मिलता है। अगर हम सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो हमें इसमें ABS, EBD, engine immobiliser, brake control, brake assist, four airbag, central locking, traction control, seat belt warning, crash sensor, electronic stability control, rear parking sensors, rear parking camera, hill assist, ऐसे सारे फीचर्स मिलते हैं। और अभी तक आपने चैनल को SCBRIBE नहीं किया तो चैनल को SCBRIBE ज़रूर करना। फाइव के कंप्लीट करने का हमारा गोल है। And special thanks to river side Honda. अगर आपको Honda की कोई भी गाड़ी देखनी है तो एक बार कांटेक्ट ज़रूर करना, नीचे डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स दे दूंगा। अगर हम हेडलैम्प की बात करें तो हमें इसमें एक प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिलता है हेलोजन में और दूसरा हमें प्लेन हेलोजन बल्ब मिलता है, उसके बगल में इंडिकेटर, नीचे फॉग लैम्प क्लस्टर मिलता है और फॉग लैम्प भी हमें हेलोजन में मिलता है। और ये टोइंग हुक का प्लेसमेंट, ये फ्रंट स्किड प्लेट और ये ब्रॉड क्रोम ग्रिल काफ़ी बढ़िया लगता है। सेंटर में Honda का लोगो। गाड़ी का काफ़ी इंप्रूवमेंट किया गया है लेंथ में और स्टांस में भी। फ्रंट लुक काफ़ी बढ़िया किए गए गाड़ी में, काफ़ी प्रीमियम लगते हैं। और अगर हम कलर ऑप्शंस की बात करें तो हमें इसमें pearl white, radiant red, lunar silver, modern steel metallic, golden brown metallic ऐसे ऑप्शंस मिलते हैं पांच कलर के। आगे की तरफ ये दो वाइपर्स, हमें इसमें रेन सेंसिंग वाइपर्स का भी ऑप्शन मिलता है टॉप मॉडल में। और अगर हम साइड व्यू की बात करें तो काफ़ी बढ़िया साइड व्यू मिलता है। टायर साइज़ की बात करें तो हमें इसमें 15 इंचेस के मशीन्ड अलॉय व्हील्स मिलते हैं और डायमंड कट अलॉय व्हील्स का भी ऑप्शन मिलता है हमें इसमें टॉप मॉडल में। यहाँ पे साइज़ आप देख रहे हैं 185 60 आर 15, फ्रंट में डिस्क ब्रेक। आगे की तरफ हमें मैकफर्सन स्ट्रट सस्पेंशन सिस्टम मिलता है। ग्राउंड क्लियरेंस काफ़ी बढ़िया है, हमें इसमें 170 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है। अगर हम ओ की बात करें तो हम इसमें ड्यूअल टोन में हमें ओ मिलते हैं और इस पर टर्न इंडिकेटर्स भी मिलते हैं हमें। फ्रंट जो हमें ए पिलर मिलता है वो बॉडी कलर में मिलता है और जो बी पिलर मिलता है हमें वो ब्लैकआउट मिलता है पूरा। सी पिलर हमें बॉडी कलर में मिलता है। डोर हैंडल्स भी हमें बॉडी कलर में मिलता है। फ्रंट डोर हैंडल पे हमें यहाँ पे एक रिक्वेस्ट सेंसर दिया गया है और की प्लेसमेंट का भी जगह दिया गया है। देख सकते हैं आप, गाड़ी का साइड से लुक काफ़ी बढ़िया है, मेरे को पर्सनली काफ़ी अच्छा लगा। रियर से भी देख सकते हैं काफ़ी इंप्रूवमेंट किया गया है गाड़ी के लुक में।
यहाँ पे ये शार्क फिन स्पॉइलर, ये defogging lines, high stop mount, और यहाँ पे हमें ये सेंटर में होंडा का लोगो मिलता है क्रोम में, और उसके इस साइड पे हमें सिटी की बैजिंग मिलती है, और ये टेल लैम्प्स मिलते हैं पूरे एलईडी में, काफ़ी बढ़िया लग रहे हैं, देख सकते हैं आप ये। ये पूरे बाहर आ चुके हैं, लाइक काफ़ी अच्छा फील मिलता है इसमें हमें। यहाँ पे इंडिकेटर और रिवर्स पार्किंग लाइट भी इधर ही मिलती है। यहाँ पे रियर कैमरा, सेंटर में होंडा का लोगो, यहाँ पे आईवी टेक की बैजिंग और वी जो मॉडल है उसकी बैजिंग, रिफ्लेक्टर्स और ये चार रियर पार्किंग सेंसर्स बम्पर पे काफ़ी अच्छे से प्लेस्ड है। यहाँ पे एग्जॉस्ट टेल पाइप और रियर में हमें टॉर्शन बीम सस्पेंशन सिस्टम मिलता है, जो काफ़ी अच्छा राइड क्वालिटी प्रोवाइड करता है ग्राउंड क्लियरेंस कम होने के बावजूद। अगर हम बूट खोल के देखें तो हमें इसमें 506 लीटर्स का बूट स्पेस मिलता है, काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी सफिशिएंट है इस बॉडी डिज़ाइन के लिए। और अगर हम इस टायर साइज़ को खोलेंगे तो हमें इसमें 14 इंचेस का एलॉय व्हील मिलता है, काफ़ी बढ़िया से प्लेस्ड किया गया है, काफ़ी बढ़िया से पैक टूल्स है। देख पा रहे होंगे आप, ऊपर की तरफ इंसुलेशन मिलता है पूरा। बंद करते इसे और बाकी की गाड़ी देखते हैं। अगर हम रियर सीट की बात करें, रियर डोर कुछ ऐसे टाइप का हमें मिलता है ड्यूअल टोन में, ब्लैक और बीच कलर में। डोर हैंडल्स क्रोम फिनिश के साथ आते हैं। और यहाँ पे पावर विंडो कंट्रोल्स, ये पूरा सॉफ्ट टच मटेरियल मिलता है बीच कलर में, काफ़ी बढ़िया लग रहा है, काफ़ी प्रीमियम लग रहा है ये। उसके नीचे हमें वन लीटर बॉटल होल्डर मिलता है, थोड़ा स्टोरेज स्पेस, स्पीकर, और ये कुछ ऐसे टाइप का हमें रियर सीटिंग अरेंजमेंट मिलता है, bench type seating arrangement. Upholstery काफ़ी सॉफ्ट है और तीन हमें हेडरेस्ट मिलते हैं, ये एडजस्टेबल नहीं है पर काफ़ी सॉफ्ट है, काफ़ी कंफर्टेबल है। सेंटर में हमें आर्मरेस्ट मिलता है दो कप होल्डर के साथ, देख सकते हैं आप, बीच कलर में पूरी अपहोल्स्ट्री है, काफ़ी बढ़िया लग रही है। बैठते हैं अंदर की तरफ और देखते हैं कितना लेग रूम नी रूम मिलता है। अगर हम लेग रूम की बात करें तो काफ़ी बढ़िया लेग रूम है, काफ़ी स्पेस मिलता है हमें, नी रूम चलता है, मतलब सफिशिएंट है। यहाँ पे राइट साइड पे हमें रिट्रैक्टेबल हमें ग्रैब हैंडल्स मिलते हैं हुक के साथ। यहाँ पे इस साइड पे हमें सेंटर में एसी वेंट्स, उसके नीचे चार्जिंग पोर्ट्स मिलते हैं, थोड़ा सा हम मिलता है पर वो चलता है। यहाँ पे ये चार्जिंग पोर्ट मिलते हैं दो 12 वोल्ट चार्जिंग सॉकेट। प्रैक्टिकलिटी को काफ़ी ध्यान में रखते हुए गाड़ी बनाया है होंडा ने ये। इस साइड पे भी हमें रिट्रैक्टेबल ग्रैब हैंडल्स मिलते हैं। सेंटर में हमें आर्मरेस्ट विद दो कप होल्डर्स मिलता है। काफ़ी प्रीमियम मटेरियल का यूज़ किया गया है गाड़ी में, काफ़ी अच्छी लग रही है। कुछ ऐसे टाइप का हमें फ्रंट डैशबोर्ड दिखता है रियर से, देख पा रहे होंगे का, काफ़ी बढ़िया लग रहा है ये।
ऊपर की तरफ हमें यहाँ पे ये सेंटर में एक रीडिंग लैम्प मिलता है और ये अपहोल्स्ट्री काफ़ी बढ़िया लग रही है गाड़ी में। ब्लैक और बीच कलर का जो ट्रीटमेंट है वो काफ़ी प्रीमियमनेस ऐड कर रहा है गाड़ी में। स्कूप्ड आउट सीट्स मिलते हैं हमें। चलते हैं आगे की तरफ और आगे की सीट में देखते हैं कितना कुछ फीचर्स मिलते हैं गाड़ी में। और अगर हम फ्रंट डोर की बात करें तो कुछ ऐसे टाइप का हमें ड्यूअल टोन ट्रीटमेंट इधर भी मिलता है। यहाँ पे सिल्वर फिनिश में जो डोर हैंडल्स मिलते हैं उसके नीचे सारे कंट्रोल्स मिलते हैं। ये जो O R V M controls है ऑटोमेटिकली रिट्रैक्टेबल, देख पा रहे होंगे आप। उसके बाजू में ये जो O R V M adjust करने के लिए lock unlock, power window controls, इसमें हमें फ्रंट पावर विंडो ऑटोमेटिक मिलता है। ये पूरा सॉफ्ट मटेरियल यूज़ किया गया है, प्रीमियम लगता है काफ़ी। इसमें वन लीटर बॉटल होल्डर और थोड़ा स्टोरेज स्पेस, स्पीकर, कुछ ऐसे टाइप का हमें इंटीरियर्स मिलते हैं फ्रंट में। यहाँ पे टायर प्रेशर मॉनिटरिंग चार्ट, यहाँ पे हमें हाइट और आगे पीछे करने के लिए एडजस्टेबल सीट दी गई है, फोर वे एडजस्टेबल सीट। अपहोल्स्ट्री में हमें फ्रंट में एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलते हैं, काफ़ी सॉफ्ट अपहोल्स्ट्री है। यहाँ पे हमें ये पेडल्स मिलते हैं तीन। यहाँ पे फ्यूल लिड ओपन करने के लिए और बोनेट ओपन करने के लिए नॉब दिए गए। हमें इसमें फ्यूल टैंक फोर्टी लीटर्स का मिलता है। यहाँ पे ट्रैक्शन कंट्रोल के बटन और ये एसी वेंट, यहाँ पे स्टार्ट स्टॉप का बटन दिया गया है, काफ़ी अच्छे से प्लेस्ड है बटन वो। अगर हम फ्रंट डैशबोर्ड की बात करें तो काफ़ी बढ़िया फिट एंड फिनिश के साथ आता है इस डैशबोर्ड। बैठते हैं अंदर की तरफ और देखते हैं हमें कौन कौन से फीचर्स मिलते हैं इस गाड़ी में। स्टीयरिंग व्हील की बात करें तो थ्री स्पोक स्टीयरिंग व्हील मिलता है हमें। स्टीयरिंग पे स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स भी मिलते हैं। इस साइड पे हमें देख पा रहे होंगे आप वॉल्यूम अप डाउन, बाकी के कॉल पिकअप करने के, ड्रॉप करने के फीचर्स मिलते हैं। सेंटर में होंडा का लोगो मिलता है। राइट साइड पे हमें क्रूज कंट्रोल और जो रीसेट करने का, अगर क्रूज कंट्रोल का स्पीड बनाने का है तो वो भी हमें मिलता है। यहाँ पे लेफ्ट साइड पे हमें वाइपर कंट्रोल्स और राइट साइड पे हेडलैम्प कंट्रोल्स मिलते हैं। काफ़ी बढ़िया से प्लेस्ड फिट एंड फिनिश काफ़ी अच्छा यूज़ किया है होंडा ने। यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करें तो लेफ्ट साइड पे हमें आरपीएम मीटर और राइट साइड पे हमें स्पीडोमीटर दिखता है। सेंटर में थोड़ा छोटा एमआईडी मिलता है। यहाँ पे ये जो टॉगल कर सकते हैं हम ट्रिप वगैरह, वो जो एमआईडी है वो इधर से टॉगल कर सकते हैं, देख पा रहे होंगे आप। ये टोटल डिस्टेंस, टाइम, फ्यूल कितना बचा है, average distance to empty, range, सारे फीचर्स दिखाता है हम इसमें। यहाँ पे ये मैनुअल एडजस्टेबल आईआरवीएम मिलता है, रीडिंग लैम्प्स, ये माइक का दिया गया है। यहाँ पे सनशेड्स विथ मिरर, इस साइड पे भी हमें मिरर मिलता है। प्रैक्टिकलिटी को काफ़ी ध्यान में रखते हुए गाड़ी बनाई है।
अगर हम बाकी के फीचर्स की बात करें तो हमें ये पूरा टच स्क्रीन डिस्प्ले मिलता है। इसमें हमें होंडा के जो फीचर्स है, जो कि कार कनेक्टेड फीचर्स सारे मिलते हैं हमें इसमें। उसके अलावा Bluetooth, aux, Apple CarPlay, Android Auto, FM, ऐसे सारे फीचर्स मिलते हैं। यूएसबी देख सकते हैं आप, यहाँ से वॉल्यूम अप डाउन कर सकते हैं। यहाँ से please connect S U S B बोल रहा है। ब्लूटूथ डिवाइसेस, यूएसबी, बाकी सारे फीचर्स हमें इसमें एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल एप्पल कारप्ले भी मिलता है। यहाँ पे हज़ार्ड लाइट का बटन और ये डैशबोर्ड का पूरा हार्ड प्लास्टिक यूज़ किया गया है। इस साइड पे हमें ये ब्लैक कलर ट्रीटमेंट मिलता है। एयरबैग की बैजिंग। ग्लो बॉक्स की बात करें तो काफ़ी बढ़िया और काफ़ी बड़ा ग्लो बॉक्स मिलता है हमें इसमें। सेंटर में हमें ये एसी कंट्रोल्स मिलते हैं। ऑटोमेटिक हमें ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिलता है इसमें इक्विप्ड, देख पा रहे होंगे आप। ये डिफॉगर के लाइन, ये मैक्स कूल का जो बटन है हमें इसमें प्रॉपर कूलिंग होता है गाड़ी। यहाँ पे power outlet, 12 volt, USB charging ports, थोड़ा स्टोरेज स्पेस, उसके नीचे थोड़ा स्टोरेज स्पेस कॉइन रखने के लिए, दो बॉटल होल्डर्स और ये six speed manual transmission gear box. Centre में थोड़ा storage space, manual hand brake. यहाँ पे ये हैंड रेस्ट दिया गया है ड्राइवर के लिए और उसके नीचे थोड़ा स्टोरेज स्पेस, काफ़ी स्टोरेज स्पेस दिया गया है गाड़ी में। ये एडजस्टेबल है हैंड रेस्ट। इस साइड में हमें रिट्रैक्टेबल ग्रैब हैंडल दिया गया है। अपहोल्स्ट्री काफ़ी सॉफ्ट है। सीट बेल्ट एडजस्टेबल नहीं मिलते हमें इस गाड़ी में। टॉप मॉडल में मिलते हैं, इस वेरिएंट में हमें नहीं मिलते एडजस्टेबल है सीट बेल्ट्स। चलते बाहर की तरफ और देखते हैं बाकी का लुक। आपको वीडियो कैसा लगा वो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और अभी तक अपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर करना और ऐसा ही सपोर्ट बनाए रखना। Thank you. यही सब कुछ था HONDA CITY के बारे में।